प्रॉब्लम ये नहीं है कि bollywood अच्छी मूवीज नहीं बनाता, बल्कि प्रॉब्लम ये है उन अच्छी मूवीज को, अच्छे एक्टर्स को हम तक पहुंचने ही नहीं दिया जाता, क्योंकि आजकल अच्छी चीजों के बारे में बात करके चैनल पे व्यूज कहाँ आते हैं। इसीलिए एक ऐसी काल्पनिक bollywood खड़ी करो सबके सामने जो कॉपी करता है, Nepotism से भरा है। ये तो बिल्कुल ऐसा हो गया, अगर आप जिस बिल्डिंग में रह रहे हो उसके एक घर में अगर कोई क्राइम हो जाता है तो पूरी बिल्डिंग ही क्रिमिनल है, फिर तो आप भी एनीवेज, क्योंकि वो जमाना धीरे धीरे जा रहा है जहां हम अच्छी मूवीज के रिव्यूज देखने यूट्यूब पर आते थे। नेगेटिव REVIEW क्यों इंस्टेंटली सेल होता है सोशल प्लेटफॉर्म पर, ये मुझे आपको समझाने की बिल्कुल जरूरत नहीं। सच तो ये है bollywood के अंदर एक ह्यूज पॉपुलेशन है जो क्रिएटिव और इनोवेटिव आइडियाज लाते हैं, अपने दम पे मूवी बनाने का जिगरा रखते हैं और हमें सिर्फ और सिर्फ क्वालिटी और यूनिक कंटेंट देने की कोशिश करते हैं। अगर आप सोच रहे हो ऐसी तो दस में से एक ही bollywood की मूवी होती है, तो भाई साहब जागो, क्योंकि आपका बहुत बड़ा कटरा है। Abhi Ka Review हम करेंगे action thriller two hour fourteen minutes की Disney+ Hotstar पर रिलीज हुई Khuda Hafiz Movie के पांच पॉजिटिव और एक नेगेटिव पॉइंट के बाद आप डिसाइड कर सकते हैं क्या ये मूवी आपके टाइप की है या नहीं। किसी भी मूवी के अंदर अगर डायरेक्टर कामयाब हो गया आपको इमोशनल लेवल पर कनेक्ट करने के लिए, तो उस मूवी के अंदर आप अपने आप को देखने लग जाते हो। इस मूवी के writer and director Farooq Kabir, इन्होंने इस मूवी को किसी डॉक्यूमेंट्री की तरह रियल और एकदम ग्राउंडेड रखने की कोशिश की है। जब समीर को पहली बार पता चलता है कि उसकी वाइफ को प्रोस्टिट्यूशन में घसीट लिया गया है, तो वो मेंटल शॉक में जाना, और विद्युत सर को हमने एक्रोबैटिक एक्शंस करते हुए देखा है, लेकिन because इस मूवी के अंदर वो एक आम इंसान की तरह है, तो वो कैसे दस बीस गुंडों से फाइट करेगा, वो हमारे सामने डायरेक्टर ने बहुत अच्छी तरह से रखा है। अस्सी परसेंट मूवी नोमान कंट्री में शूट की गई है, तो उनके बोलने का लहजा, ड्रेसिंग और वहां के लोकेशंस सब कुछ एकदम बारीकी से शूट किया गया है। और इसके पीछे का होमवर्क भी आपको छोटी-छोटी चीजों में दिखता है। जैसे नोमान की इंडियन एम्बेसी से जब समीर बाहर निकलता है तो एक ड्रोन शॉट के थ्रू दिखाया जाता है, उसमें भी आप देख सकते हो अपने गले से विजिटर कार्ड निकाल के वो सिक्योरिटी को दे रहा है। ऐसी छोटी-छोटी डिटेलिंग और होमवर्क की वजह से ये मूवी बहुत ज्यादा रियलिस्टिक लगती है। कई बार तो मुझे नेट जियो की उन क्राइम डॉक्यूमेंट्रीज की याद आ रही थी। मेरे हिसाब से Vidyut Jammwal के एक्टिंग करियर को ये मूवी एक बूस्ट देने वाली है। आहाना कुमरा और शिव पंडित दोनों आपके लिए एक सरप्राइज की तरह सामने आते हैं। अन्नू कपूर, जिन्होंने उस्मान अली का रोल प्ले किया है, समीर को अपने वाइफ तक पहुंचाने के लिए हर प्रॉब्लम से बचाते हुए एक इंसानियत का बहुत बड़ा एग्जाम्पल सेट किया है। एक्ट्रेस शिवलिका ओबरॉय, जिसकी चीरफाड़ परफॉर्मेंस हमने ये साली आशिकी मूवी में देखी थी, इस मूवी में भी उन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। बस थोड़ा स्लो मोशन अगर कम करते उनके ऊपर तो हम जो थोड़ा हल्का सा डिस्कनेक्ट हो रहे थे मूवी से वो ना होता। इसी तरह मूवी में कई जगहों पर स्लो मोशन अच्छी तरह से यूज किए है, लेकिन कुछ जगहों पर ये थोड़ा ज्यादा हो जाते हैं और वहां पर हमें मूवी की लेंथ फील होने लगती है। लेकिन उस स्लो मोशन के अंदर भी मूवी का बैकग्राउंड म्यूजिक आपको बांध के रखेगा। जिस तरह का सीन चल रहा है उस तरह का बैकग्राउंड म्यूजिक हमें और भी सीन के डेप्थ में ले जाता है। मूवी के गाने हम बार बार सुने ऐसे तो नहीं है, लेकिन जिस तरह से उन्हें फिट किया है वो हमें डिस्टर्ब नहीं करते मूवी के अंदर। इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है किसी भी तरह का आइटम सॉन्ग या बेली डांस घुसाया नहीं गया है। ओल्ड स्कूल और रेट्रो टाइप की तरह इसके एक्शन सीन्स है, मतलब ऐसा नहीं है अपना हीरो सबको मारते ही जा रहा है, उसकी भी बराबर लगती है। जिस तरह से एक्शन सीन्स कोरियोग्राफ किए हैं उससे क्लियर समझ में आता है कि जब चार पांच गुंडे आप पे हमला करें तो एक आम आदमी जिसको कराटे कुंफू नहीं आता है वो कैसे फाइट करेगा। इन सभी एक्शन सीन्स में जो स्लो मोशन का यूज किया है भाई साहब, मतलब चुम्मा है एकदम। मैं उन स्लो मोशंस की बात नहीं कर रहा जिसमें हीरो एक पंच मारता है और सामने वाला टप्पा खा के गिरता है। इन शॉर्ट इंसानों वाला एक्शन सीन है और इसी वजह से मूवी हमें अपने अंदर खींच लेती है। मूवी का सबसे हाईलाइटेड पार्ट मेरे लिए था सैड रोमांटिक म्यूजिक बैकग्राउंड में चल रहा है और छोटे से पैसेज के अंदर हीरो के ऊपर पांच दस बीस भर भर के गुंडे हमला करते हैं। The Raid Redemption part two की याद आ गई, लेकिन उसमें और इसमें यही फर्क है। यहाँ पर हीरो को कुंफू मार्शल आर्ट सब आता था और यहाँ पर एक नॉर्मल आम आदमी है। इन सब के बाद मूवी का स्टैंडर्ड दिखाई देता है इसके सिनेमेटोग्राफी में। एक सीन के अंदर एक कैरेक्टर डेड बॉडी को कबर में ले जा रहा है, धीरे धीरे उसका zoom in zoom out, Noman country के लैंडस्केप के ड्रोन शॉट्स, वो छोटी छोटी गलियों में से चेस सीक्वेंस, इन शॉर्ट छोटी सी छोटी जगहों में एक्शन सीन्स है, लेकिन कैमरा वर्क कुछ इस तरह से है आपको सभी एक्शन सीन्स एकदम क्लियरली समझ में आते हैं। मेरा फाइनल कंक्लूजन इस मूवी को लेकर यही है, मूवी के अंदर सिर्फ एक जगह पर सुहाग रात का किसिंग सीन है, किसी तरह की कोई गाली या न्यूडिटी नहीं है, इसलिए आप फैमिली के साथ इसे डेफिनेटली देख सकते हैं। अगर आप मूवी की स्टोरी से कनेक्ट हो गए तो इसके स्लो मोशंस आपको बिल्कुल फील नहीं होंगे, जो इस मूवी के अंदर थोड़े ज्यादा ही है, लेकिन बाकी सभी एंगल को देखें तो ये मूवी मेरे हिसाब से almost perfect action thriller movie है। अगर हमारी सोच कहीं मैच हुई इस वीडियो में तो इस वीडियो को लाइक डिसलाइक आपको जो सही लगे वो कीजिए और short and sweet to the point reviews के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइए। हम सब आपका कमेंट सेशन में वेट करेंगे आपकी राय जानने के लिए इस मूवी को और bollywood को लेकर। लेकिन कुछ भी कहो, 2020 में एक पॉजिटिव चीज ये हो चुकी है, ओटीटी प्लेटफॉर्म पर मूवी रिलीज करने की वजह से बदलाव तो आएगा। Thank you so much, love you, take care, bye bye.